आईटीसी लिमिटेड के अंदर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं, काफ़ी अरसे से फॉलो कर रहे हैं, तो मैं आईटीसी के अंदर 210, 240, 210 शॉर्ट टर्म, 240 प्रोफेशनल टारगेट्स पहले से ही बताते आ रहा हूं। और स्टॉक को 238 या 239 के लेवल के नज़दीक जाके फिर रिवर्सल ट्रेंड पकड़ा है। और आज के दिन मैं आप सभी को होल्ड भी करा रहा हूं, जो मुझे बहुत पहले से फॉलो कर रहे हैं कि आप 240 लेवल के लिए स्टॉक में होल्डिंग लगा के चल सकते हैं। और जो भी फ्रेश बाइंग करना चाह रहे हैं दोस्तों, आफ्टर करेक्शन ही आप फ्रेश बाइंग करिए, अभी के लिए फ्रेश बाइंग मत करिए। अगर आपने वीडियो फॉलो करते हुए स्ट्रैटेजी भी मेंटेन किया है तो आप सभी को डबल प्रॉफिट हो रहा होगा। और ज़्यादातर मुझे ये भी मैसेज कर कर, मेल कर कर पूछ रहे हैं कि सर अब आईटीसी में क्या होने वाला है, स्टॉक रिवर्सल जाने वाला है या स्टॉक अपर ट्रेंड लाइन जाने वाला है, सर हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो दोस्तों सभी के सवालों का जवाब देने के लिए ही आज का वीडियो अपलोड कर रहा हूं। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं कैंडल चार्ट पे। हेलो एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं आईटीसी लिमिटेड। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। आईटीसी लिमिटेड के अंदर हमें दो ब्रेकआउट देखने को मिली दोस्तों। पहला ब्रेकआउट हमें इधर देखने को मिला, दूसरा ब्रेकआउट हमें इधर देखने को मिला। स्टॉक मंथली करेक्शन के अंदर, वीकली करेक्शन के अंदर जो पहले और फाइनल ब्रेकआउट बनाया था, स्टॉक वहीं से ही बाउंस बैक कर रहा है। आप देख सकते हैं सेम अपर ट्रेंड लाइन आके वहीं से ही बाउंस बैक कर रहा है और इसने दूसरा और फाइनल ब्रेकआउट ऊपर दे दिया, यानी ये पहला ब्रेकआउट है और ये दूसरा ब्रेकआउट है। अगर कल के दिन 240 अचीव हो गया, 235 कौन सा भी लेवल अचीव होकर स्टॉक नीचे जाना चाह रहा है, तो स्टॉक फिर से पहले ये ब्रेकआउट, ये ब्रेकआउट से ही फिर से बाउंस बैक होगा दोस्तों। अगर ये ब्रेकआउट ब्रेक कर रहा है तो स्टॉक फिर यहाँ से नीचे आके फिर यहाँ से ही फिर से सपोर्ट पकड़ के बाउंस बैक करके ऊपर जाएगा। अगर आप सेफ ट्रेडर हैं, अगर आप सेफ ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो 235 पे आप आईटीसी लिमिटेड में एग्जिट करके चल सकते हैं। और एक बात, ऊपर प्लस लेवल पे क्लब हुआ है, स्टॉक के अंदर कभी भी रिवर्सल रिकवरी देखने को मिलेगी। अगर चाहे ये मंडे से हो चाहे वो ट्यूसडे से हो, क्योंकि मार्केट के अंदर अच्छा खासा करेक्शन भी दिख रहा है, पर आईटीसी बहुत बढ़ रहा है। तो इसके अंदर जो रैली देखने को मिली, अभी तक स्टॉक में वीकली करेक्शन नहीं है और मंडे या ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे कभी भी वीकली करेक्शन के अंदर स्टॉक रिवर्सल जाएगा तो स्टॉक 220 लेवल तक ही जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं जाएगा दोस्तों। और अभी भी बोल रहा हूँ, आप 240 लेवल के लिए ट्रेड करके चल सकते हैं। जब तक ये आरएसआई में भी अगर आप देखेंगे तो सेम अकॉर्डिंग ही accordingly same weekly correction monthly correction के हिसाब से ही चल रहा है। तीन वीकली करेक्शन देखने को मिली, एक पूरा ओवरऑल मंथली करेक्शन देखने को मिला और बाकी के जो ये पहला ब्रेकआउट, दूसरा ब्रेकआउट है, उसके लेवल के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। दोस्तों अभी भी बोल रहा हूँ, दो बाउंस बैक लेवल है आईटीसी लिमिटेड के अंदर और इस लेवल से ही आईटीसी बाउंस बैक करेगा। और एक बात है दोस्तों, कंफर्म करना चाहता हूँ, स्टॉक के अंदर अगर आप थोड़ा प्रीवियस थोड़े पीछे लेवल पे चले जाएंगे, लाइक नवंबर दिसंबर के लेवल तक चले जाएंगे, तो स्टॉक के अंदर ये जो पहला ब्रेकआउट देखने को मिला ये कौन से लेवल का था दोस्तों, 180 का लेवल का ब्रेकआउट था, इधर 170 का सपोर्ट था दोस्तों।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
फिफ्थ फरवरी 2021 फ्राइडे आईटीसी लिमिटेड का क्लोजिंग है 234.35 पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ फॉर एट फरवरी 2021 मंडे के लिए। मंडे के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे targets and stop loss live market में लेके चल सकते हैं दोस्तों। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइव मार्केट अपडेट्स के लिए आप telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम हो रहा है, लाइव मार्केट के अंदर कौन से लेवल पे एंट्री कर रहे हैं, कहाँ स्ट्रैटेजी मेंटेन कर रहा है, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो भी डरने वाली बात नहीं है। आप अपना Hyper Trade SB Instagram page के अंदर मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं और मैं आपके क्वेरी का सोल्यूशन दे दूंगा। रिप्लाई थोड़ा लेट हो सकता है, 5-10 मिनट, पर रिप्लाई आपको पक्का आ जाएगा दोस्तों।